हलो, मैं है दौसीफ और आज का ये वीडियो वाटसअप के उपर है वाटसअप हमारी लाइफ में एक बहुत ही इंपोर्टन रोल प्ले कर रहा है हमारी सारी इंपोर्टन कन्वेसिशन आज कर वाटसअप पे हो रहे है हर एक छीज हम अपने फ्रेंड से शेयर करते हैं फ्रेंड से बात करते हैं सब ही लोगों के साथ हम वाटसअप से जुड़े हुए तो ये भी इंपोर्टन थे कि हमें उसका बैक अप बनाते रहने चाहिए बद ये भी तो हो सकता है कि हमारा मॉबाइल खो जाता है से आपके वाटसअप का बैक बना लिया चाहिए ताकि अगर आप मॉबाइल अपना खो भी देते हैं तो आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं होगी आपका जो भी कन्वर्सेशन है वो सेफ रहेगा तो चलिए सबसे पहले उपर करते हैं वाटसअप यह वाटसअप है सबसे पहले इसका हम लोग वर्जन देख लेते हैं कि मैं कौन सा वर्जन यूज कर रहा हूँ वो सकता है कि आप अगर ओल्ड वर्जन यूज करे होंगे तो में भी यह function वाक नॉक करें तो हम लोग चलते हैं settings में help and यहां पर about मैं जो version यूज कर रहा हूँ यहां पर whatsapp messenger version 2.12.347 अगर आपके पास यह version नहीं है और play store से latest version जो है वो update नहीं हो पा रहा है तो आप उसकी website से install कर सकते हैं कैसे चलिए देख लेते हैं browser open कीजिए अपना browser open करने के बाद search bar में आप time कीजिए whatsapp apk मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि आप पहले website जरूर देख लेए किसी फालतू website पे ना जाए जो उसका official website और ट्राइ करेंगे उसी से download करें तो यहाँ पे है whatsapp for android आप इस पे मज जाएं यहाँ जो google play का है उस पे मज जाएं क्योंकि मेभी उस पे जो है latest version ना मिले आपको जाना है www.whatsapp.com slash android whatsapp for android और यहाँ पे download का option है आप़ भी दखिये 2.12347 जो अभी लेटेस्ट वर्जन चला है डाउनलोडनाव अड ओके यह डाउनलोडिंग जो है वह स्टार्ट हो गया whatsapp.ap यह डाउनलोड हो जाता है उसके बाद आप इसे तो फिलाल मैंने लेटेस्ट वर्जन जो है वो इंस्टॉल किया हुआ है तो चलिए फिर से उपन करते हैं WhatsApp WhatsApp उपन करने के बाद आप मेन्यों पे क्लिक करके और जाएए फिर से सेटिंग्स में सेटिंग्स में जाने के बाद चैट्स और कॉल्स यहाँ पे चाट बैकप का ऑपशन यहां पे दिख रहे है यहाँ पे दिखें लास्ट बैकआप फिल्च गुगल ड्राइब सेटिंग्स डिग्स कर सकते हैं और आप जो भी जो भी कन्वर्सेशन होगि आपकी वो automatically आपके Google Drive में जो है वो सेव हो जाएगा तो यहाँ पर देखे बैक अप टो Google Drive इस पर अगर आप किलिक करते हैं तो यहाँ पर सेट कर सकते हैं डेली या फिर आप जब बैक अप पर क्लिक करेंगे तब ही अभी कली या मंतली मैंने डेली कर रखा है तो यहाँ से अचाउंट चूज कीचिए अपने जिस Google अग्याँट से भी यहाँ पर लॉगिं किया हुए चूज कीचिए मैने यहाँपर मल्टिपल अग्याँट से लॉगिं किया हुए इसलिए मैं यहाँ पर चूज करूँगा तो आप कोई भी यहां से चूज कर सकते हैं, for example, कि मैं यहां पर इसे चेंज करके, तो सिर्फ खाली टू कर देता हूँ, Authenticating with Google Drive, Sign In, and Allow करने का Option यहां पर आ रहा है, हम Allow करेंगे कि हाँ, WhatsApp वो Google Drive को Access कर सकता है, Allow, Sign In, and यहां पर एड होगा, वैसे ही Back Up Over, यहां पर आप सेट कर सकते हैं, कि सिर्फ वाइप बैक अप बने, या फिर आप जब मॉबाईल डाटा यूज करें, तब ही यह Back Up बन सकता है, तो मैंने यहां पर वाइप कर सकते हैं, यहां पर आप यह भी मांक कर सकते हैं, कि वीडियो जो है, उसका भी backup बनाए मैं फिलान नहीं चाहता कि हमारे जो वाटसप पे वीडियो जाती है उनका मैं backup बनाओ तो मैंने इससे शोर दिया मैंने इससे अनुमार्प कर दिया हुआ है और उसके बाद जब यह सारी सेटिंग्स हो जाती है तो आप बैकप पे किलिक कर सकते हैं कि रिएटिम बैकप अन यो इंटर्नल स्टोरिज ठीक है तो यह चीज़ें बैकप हो निया स्टार्ट हो गई यहां पर आपने जो भी टाइमिंग सिट कर रखा है उस टाइम के हिसाब से वह आटमाटिकली बैकप जो है वह हो जाएका आपका पाइल चोड़ी हो जाता है आप आपकी जो इंपॉर्टिंट कर्वसेशन है वह आपकी गूगल अकाउंट में सेव रह जाती है तो आपकी इंपॉर्टिंट है कापी यूस्फुल फीचर है और अगर आपको भी पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए और शेर कीजिए ऐसे ही और भी इंट्रस्टिंग वीडियो अपडेश की है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना ख्याल लखेगा